सतत जीविकोपार्जन योजना अत्यंत ही महत्वाकांक्षी योजना, जिलाधिकारी। दिए से दिए को जलाकर समाज के अंतिम से अंतिम व्यक्ति को करे प्रकाशमान। सही मायने में जिले का विकास तभी होगा जब समाज का अंतिम व्यक्ति भी आगे बढ़े। शराबबंदी एवं नशा मुक्ति के लिए सभी को आगे आना होगा। सतत जीविकोपार्जन योजना से संबद्ध लाभार्थियों का जिला प्रशासन के साथ संवाद कार्यक्रम का हुआ आयोजन। जिले के 2055 लाभार्थियों को सतत जीविकोपार्जन योजना से किया गया है लाभान्वित। 3361 लाभार्थियों को किया गया है चिन्हित। शीघ्र मिलेगी सहायता। 15 से 30 दिसंबर तक विशेष अभियान चलाकर और लाभार्थियों को किया जाएगा चिन्हित। न्यूज़ नाइन टाइम्स, बेतिया से आशुतोष कुमार बर्नवाल की ब्यूरो रिपोर्ट। सतत जीविकोपार्जन योजना से संबद्ध लाभार्थियों का जिला प्रशासन के साथ संवाद कार्यक्रम का आयोजन आज डीआरसीसी के कार्यक्रम सभागार में संपन्न हुआ। संवाद कार्यक्रम का आयोजन जिला परियोजना समन्वय इकाई जीविका पश्चिमी चंपारण द्वारा किया गया। संवाद कार्यक्रम का विधिवत उद्घाटन जिलाधिकारी पश्चिमी चंपारण बेतिया कुंदन कुमार द्वारा दीप प्रज्वलित कर किया गया। इस अवसर पर उप विकास आयुक्त अनिल कुमार, डीपीएम जीविका अविनाश कुमार सहित जीविका के अन्य पदाधिकारी उपस्थित रहे। जीविका द्वारा प्रेजेंटेशन के माध्यम से अब तक की कार्य प्रगति की जानकारी से जिलाधिकारी सहित उपस्थित लाभार्थियों, जीविका दीदियों को अवगत कराया गया। जिलाधिकारी कुंदन कुमार ने कहा कि सतत जीविकोपार्जन योजना सरकार की अत्यंत ही महत्वाकांक्षी योजना है। इस योजना का मुख्य उद्देश्य लोगों को जीविका के साधन उपलब्ध करना है, जो पूर्व में परंपरागत रूप से शराब के कारोबार में लिप्त थे तथा अब शराब का कारोबार छोड़कर घर परिवार चलाने हेतु अन्य कारोबार के इच्छुक हैं। उन्होंने कहा कि सतत जीविकोपार्जन योजना जिंदगी को बदलने वाली योजना है। इस योजना के तहत जिले के हजारों लोगों को जीविकोपार्जन हेतु आर्थिक सहायता पहुंचाई गई है। उन्होंने कहा कि इस योजना के तहत जिले के 2055 लाभार्थियों को लाभान्वित किया गया है। साथ ही 3361 लाभार्थियों को चिन्हित किया गया है, जिन्हें अविलंब लाभ दिलाया जाएगा। जिले के अन्य संबंधित व्यक्तियों को सतत जीविकोपार्जन योजना से लाभान्वित करने के लिए 15 दिसंबर से 30 दिसंबर तक एक विशेष अभियान जीविका के माध्यम से चलाया जाना है।
जिलाधिकारी ने कहा कि कोई देश, राज्य, जिला, परिवार तभी आगे बढ़ सकता है जब एक एक व्यक्ति को आगे बढ़ाया जाए। गरीब से गरीब लोगों को आगे बढ़ाने हेतु सत्य जीविकोपार्जन योजना के तहत निरंतर कार्य किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि अंधेरे को दूर करने के लिए प्रकाश की आवश्यकता होती है। उसी प्रकार समाज में व्याप्त अंधेरे यथा नशापान, गरीबी आदि को दूर करने के लिए सभी को प्रकाशमान होना पड़ेगा। आवश्यकता इस बात की है कि अपने पड़ोसी तथा आसपास के गरीब से गरीब व्यक्ति को भी जागरूक और प्रेरित करें ताकि उसका भी जीविकोपार्जन सही तरीके से हो सके। उन्होंने कहा कि संपूर्ण राज्य में शराबबंदी है। शराबबंदी को सफल कराने में सभी का योगदान बेहद ही जरूरी है। जीविका से जुड़ी महिलाएं इसमें सहयोग करें। उन्होंने कहा कि मातृशक्ति जिस प्रकार अपना घर, परिवार, दुकान आदि बखूबी चलाती हैं, उसी प्रकार शराबबंदी नशा मुक्ति अभियान में सहयोग करें। उन्होंने कहा कि शराबबंदी के पूर्व घर, परिवार, समाज में कई तरह के कलह होते थे। अक्सर मारपीट, कई तरह के अपराध, सड़क दुर्घटना के साथ ही लोगों का स्वास्थ्य खराब होता रहता था। उन्होंने कहा कि नशा नाश का जड़ है, इससे सबसे ज्यादा प्रभावित महिलाएं होती रहती हैं। आज शराबबंदी के बाद इन सब पर अंकुश लग रहा है और लोग खुशहाल हैं। जिलाधिकारी ने कहा कि हमारा जिला अब तक सही मायने में विकास नहीं करेगा जब तक समाज के अंतिम से अंतिम व्यक्ति आगे नहीं बढ़ जाते। समाज के सभी व्यक्तियों को मिलजुल कर आगे बढ़ना होगा। महिलाओं को सशक्त होने की आवश्यकता है। सबको टीम वर्क के साथ आगे बढ़ते रहना होगा। जिला प्रशासन हमेशा साथ है। उन्होंने कहा कि शराबबंदी का उल्लंघन करने वाले तथा नशापान करने वाले की सूचना तत्काल अपने कार्यालय को दे, किसी को भी बख्शा नहीं जाएगा। गांव, टोला, हाट बाजार में ऐसे व्यक्ति दिखते हैं तो तुरंत सूचना को साझा करें। सूचना देने वाले का नाम गोपनीय रखा जाएगा। उन्होंने कहा कि आज संकल्प ले कि किसी को भी नशापान नहीं करने देंगे, किसी प्रकार के नशा को पनपने नहीं देंगे। एक स्वच्छ, स्वस्थ और सुंदर घर, परिवार, समाज, जिला का निर्माण करेंगे। संवाद कार्यक्रम में जिलाधिकारी द्वारा सतत जीविकोपार्जन योजना से जुड़ी महिलाओं से बातचीत की गई। अनीता कुमारी ने बताया कि पहले वह एक महीने में तीन सौ रुपये कमाती थी, अब बारह तेरह हजार रुपये कमा लेती है, जिससे उसके परिवार का भरण पोषण अच्छे से हो रहा है। मझौलिया प्रखंड की भीखनी देवी ने बताया कि पूर्व में उनकी स्थिति अत्यंत ही खराब थी। पहले उनकी जीविका का साधन कुछ भी नहीं था, किसी तरह घर चल रहा था। अब सतत जीविकोपार्जन योजना का लाभ लेने से वह आठ हजार रुपये महीना कमा रही हैं। साथ ही अपनी लड़की की शादी भी अच्छे तरीके से कर रही हैं। इसी तरह सीमा कुमारी ने बताया कि पहले वह बीस पचास रुपये रोज कमाती थी, जिससे घर परिवार किसी तरह चल रहा था।
सतत जीविकोपार्जन योजना से किराना दुकान आदि संचालित करती हूँ। अब बारह हजार बारह सौ रुपये प्रतिदिन कमा लेती हैं। एक महीने में लगभग पंद्रह हजार रुपये की आमदनी हो जाती है। अब उसका घर परिवार अच्छे तरीके से चल रहा है। इसी तरह सुनीता देवी, गीता देवी, संगीता देवी आदि दर्जनों महिलाओं ने भी सतत जीविकोपार्जन योजना से मिले लाभ के बारे में बताया। जिलाधिकारी द्वारा डीपीएम जीविका को निर्देश दिया गया कि सतत जीविकोपार्जन योजना से लाभान्वित करने के लिए जिन महिलाओं को चिन्हित किया गया है, उन्हें सक्सेस स्टोरी दिखाएं। सतत जीविकोपार्जन योजना से विभिन्न दुकानों का संचालन करने वाली तथा विभिन्न जीविकोपार्जन कार्य में लगी महिलाओं के साथ बैठक कराएं ताकि इनका मनोबल भी बढ़े और ये भी अच्छे तरीके से अपना जीविकोपार्जन कर सके। इस अवसर पर उप विकास आयुक्त अनिल कुमार एवं डीपीएम जीविका द्वारा सतत जीविकोपार्जन योजना के बारे में विस्तार पूर्वक जानकारी दी गई।